Hello everyone, welcome back in our channel. दोस्तों आप सभी का स्वागत है, मैं हूं कपिल। तो प्यारे बच्चों, आज की इस वीडियो में Class 10th Maths का चैप्टर नंबर 14 Probability की जो आपकी एक्सरसाइज है 14.1 का क्वेश्चन नंबर 19 और 20 आज हम देखेंगे। इससे पहले मैंने क्वेश्चन नंबर 18 तक का जो वीडियो मैंने पहले ही अपलोड कर दिया है। जिन बच्चों ने अभी तक नहीं देखा प्लीज़ आप जाके आप 1 2 3 4 5 करते हुए जब इन क्वेश्चंस को आप देखते हुए आओगे, बिलीव करिए आपके जो सारे डाउट हैं ना Probability के वो आपके क्लियर हो चुके होंगे। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्या इसका बेसिक, अगर बेसिक आपका क्लियर है ना प्यारे बच्चों तो Probability का कोई भी आपका क्वेश्चन होगा आप इजीली आप उस क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते हो। तो देखिए मैंने क्वेश्चन नंबर 19 और 20 ऑलरेडी पेपर पे मैंने लिख रखे हैं, चाहे आप अपनी Ncert Book को आप ओपन कर सकते हो। तो देखिए क्वेश्चन में क्या बोला गया, then उसके बाद आपको समझाते हैं किस तरीके से इस क्वेश्चन को हम करेंगे। तो क्वेश्चन में बोला गया है a child has a dice whose six face show the letter as the given below A B C D और A. Okay, the dice is thrown once, what is the probability of a getting A and getting D. तो क्वेश्चन में प्यारे बच्चों आपसे बोला गया एक डाइस है, उसके ऊपर आपके लेटर्स लिखे हुए हैं A B C D E और ए करके ऐसे लेटर उस पर लिखे हुए हैं सिक्स फेस पर। तो आपसे बोला गया आपने क्या किया, इस डाइस को एक ही बार आपने इसको थ्रो किया है। थ्रो करने पर जब ये नीचे गिरेगा तो इसके अपर फेस पे ऊपर जो नंबर आएगा यानी कि ए आने का जो Probability है वो कितना रहेगा, यानी कि Probability क्या होती है हमारी एक संभावना होती है ए आने का चांसेस कितना होगा, एंड साथ साथ सेकंड पार्ट में आपसे बोला गया है और डी आने का जो Probability है वो आपकी क्या रहेगी। तो Probability का जो फॉर्मूला है probability of a any event equals to क्या होता है, फेवरेबल आउटकम्स आपके ना वो आपके न्यूमरेटर में आते हैं और जो total number of possible outcomes होते हैं वो आपके कहाँ आते हैं, डिनोमिनेटर में। बस इसी क्वेश्चन का हम इसी फॉर्मूले से हम सोल्व कर सकते हैं। तो देखिए क्वेश्चन में क्या बोला गया है, डाइस में कितने फेस होते हैं, टोटल पॉसिबल आउटकम्स आपके कितने हो गए। मैं डायरेक्ट यहाँ लिख रहा हूँ probability, probability of A equals to total possible outcomes कितने होंगे प्यारे बच्चों हमारे 6, क्योंकि डाइस में जो हमारे फेस होते हैं वो कितने होते हैं, ओनली 6 फेस आपके डाइस में होते हैं। तो 6 आपका डिनोमिनेटर में आ गया, टोटल जितने भी हमारी पॉसिबिलिटी होती है वो डिवाइड में आती है। फेवरेबल यानी कि जिसके आने के जो चांसेस हैं, जो Probability है वो आपका ऊपर आता है। अब आपके पास 6 आपके फेस थे और 6 फेस पे जो आपके नंबर है वो है A B C D O और ई और ए। आपसे ए आने का Probability पूछा गया, ए आपका इसमें कितने टाइम आ रहा है, 1 और 2, यानी कि फेवरेबल जो आउटकम्स है मेरा टू अपॉन सिक्स यहाँ पे हो जाएगा Probability इसी इवेंट का। तो जितने नंबर होते हैं वो डिवाइड में आते हैं, टोटल जितने आने के चांसेस हमारे होते हैं वो न्यूमरेटर में रहते हैं। अब इसको इजीली हम सिंप्लीफाई कर सकते हैं, टू वन ज़ा टू एंड थ्री ज़ा सिक्स, यानी कि वन बाई थ्री आपको इसका आंसर हो गया। सिमिलर पार्ट 2 की हम बात करेंगे, पार्ट 2 में आपसे डी का Probability पूछा गया है।
Probability of D, D आने की जो प्रोबेबिलिटी है वो आपकी क्या होगी, आपको ना फॉर्मूला हर एक क्वेश्चन में लगाना है, जैसे मैं आपको हर एक वीडियो में बताता हुआ मैं आपको चल रहा हूँ। तो टोटल नंबर कितने होंगे, 6, क्योंकि डाइस में जो फेस होते हैं हमारे कितने होते हैं, 6 होते हैं। आपसे प्रोबेबिलिटी किसका पूछा गया, डी का, तो डी आने का जो प्रोबेबिलिटी कितना है मेरा 1 ओनली, पूरे डाइस में हमारे पास डी एक ही बार दे रखा है, तो वन बाई सिक्स इसका आंसर हो जाएगा। तो ये क्वेश्चन नंबर 19 कंप्लीट हुआ। बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 20 की तरफ। तो क्वेश्चन नंबर 20 आपका ये रहा, suppose you draw a dice at a random on the rectangular region so in the figure. आपसे बोला गया आपने क्या किया, एक डाइस लिया, इस रेक्टेंगल रीजन में आपने उसको थ्रो कर दिया। तो आपसे बोला गया what is the probability that it will be land inside the circle with diameter 1 metre. Okay, आपसे बोला गया आपने क्या किया, एक डाइस लिया, डाइस को आपने इस रेक्टेंगल रीजन में आपने डाल दिया, ठीक है। तो आपसे प्रोबेबिलिटी पूछा गया ये जो डाइस है इस सर्कल में आने का प्रोबेबिलिटी कितना होगा, अगर आप इस डाइस को फेंको सर्कल में आने के चांसेस कितने होंगे, कितने होंगे, जितने आप इस सर्कल का आपका एरिया होगा। अगर यहाँ मेरा डाइस गिरेगा तो वो रेक्टेंगुलर रीजन में गिर जाएगा, अगर इस सर्कल की बाउंड्री के इनसाइड गिरेगा तो हम बोल सकते हैं वो डाइस हमारा कहाँ जाके गिर रहा है, सर्कल में। तो सर्कल में गिरने का ही आपसे प्रोबेबिलिटी यहाँ पे पूछा गया। जो सर्कल का जो डायमीटर है प्यारे बच्चों वो आपको दे रखा है 1 मीटर, और डायग्राम से इजीली वी कैन से इसका जो लेंथ और ब्रेथ है रेक्टेंगल का वो 3 और 2 है। तो इजीली आपको डायमेंशन भी यहाँ पे दिख गई है और प्रोबेबिलिटी आपसे पूछा गया। प्रोबेबिलिटी किसका पूछा गया है, probability that it will be land inside the circle. तो यहाँ पे लिखेंगे प्रोबेबिलिटी ऑफ इवेंट, जिसका आपसे बोला गया है probability of event equals to, मैंने क्या बोला था, फेवरेबल आउटकम्स आपके कहाँ आएंगे, डिनोमिनेटर सॉरी न्यूमरेटर में, और जो टोटल नंबर होते हैं वो डिनोमिनेटर में रहते हैं। प्रोबेबिलिटी ऑफ इवेंट क्या रहेगा हमारा, इस डायग्राम से हम बोल सकते हैं टोटल हमारा क्या रहेगा, यहाँ पे रेक्टेंगल का एरिया रहेगा, area of rectangle, whole part मेरा क्या है, area of rectangle, area of rectangle, और न्यूमरेटर में आएगा एरिया ऑफ सर्कल। ओके, क्योंकि आपसे क्या पूछा गया क्वेश्चन में प्यारे बच्चों, क्वेश्चन में बोला गया है सर्कल में इस डाइस के गिरने का जो प्रोबेबिलिटी होगा वो कितना होगा, ठीक है ना। जितना एरिया सर्कल का है सिर्फ उतने में ही डाइस गिरेगा, तभी हम कह सकते हैं ये जो आपका डाइस है सर्कल में आया है, ठीक है। एरिया ऑफ सर्कल आपका क्या होता है, pi r square, okay, and area of rectangle होता है लेंथ इंटू ब्रेथ। अब सिंपली आप क्या कर सकते हो, आपको डायमेंशन आपको गिवन है, क्वेश्चन में डायमीटर दे रखा था 1, सर्कल का जो डायमीटर था 1 था, और इजीली जो डायमीटर का जो हाफ होता है वो आपका रेडियस होता है, यानी कि वन बाई टू आपका यहाँ पे रेडियस हो जाएगा। तो we will write pi one by two whole square and denominator में आपका क्या रहेगा, लेंथ इंटू ब्रेथ, यानी कि 3 मल्टीप्लाई 2। जब आप इसका स्क्वायर करोगे तो you will get pi upon four denominator में आ जाएगा, 3 और 2 आपका ये हो गया 6। So now we have our final answer. तो पाई अपॉन 24 मीटर स्क्वायर इसका जो है आपका एरिया निकलेगा, जितना पार्ट ये कवर करेगा यहाँ पे। ओके, अब मीटर स्क्वायर आपका डिनोमीटर में भी था और मीटर स्क्वायर एरिया का भी था, ये कट हो जाएगा तो पाई अपॉन 24 आपका यहाँ पे आंसर आएगा प्रोबेबिलिटी ऑफ किसका, it will be land inside the circle, circle में आने का प्रोबेबिलिटी हमारा ये रहेगा पाई अपॉन 24। तो ये हमारे क्वेश्चन नंबर आज 19 और 20 आज हमने कवर किए। तो नेक्स्ट वीडियो में हम बात करेंगे क्वेश्चन नंबर 21 की। तो चलिए मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद, take care and wait for the next video.